नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Share Market में। मैं हूं आपका दोस्त नवी और यहां पर बात करेंगे exicom tele system limited के बारे में। तो कंपनी का ipo आने वाला है और यहाँ पर ipo का रिस्पॉन्स कैसे रहेगा और कंपनी का क्या फंडामेंटल है, सभी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो देखिए, यहाँ पर बताया गया है कि exicom tele system ipo is booked issue of rupees 429 crore. The issue is combination of the fresh issue of 2.32 crore uh, shares aggregation of the 329 crore and offer for sale 0.7 crore share aggregation of the rupees 100 crore. Exi, uh, exicom tele system ipo open for the subscription on the February 27, 2024 and close in the February 29. तो आपके पास अभी दो दिन अप्लाई करने के लिए, आज का, कल का और परसों का। तो यहाँ पर बेसिकली कंपनी अच्छा खासा अमाउंट में फंड रेज कर रही है और आज के बाद पता लग जाएगा कि ग्रे मार्केट प्रीमियम कितना है और ग्रे मार्केट पे काफ़ी ज़्यादा चीज़ें डिपेंड होने वाली है। और मैं आपको बताऊं कि जिस हिसाब से मार्केट के सेंटीमेंट है तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर डेफिनेटली आपको अप्लाई करना चाहिए। एटलीस्ट लिस्टिंग गेन के लिए अगर आपको शेयर मिल जाते हैं तब आपको लिस्टिंग गेन तो डेफिनेटली दिखाई देगी। वो कितने परसेंट की हो सकती है, 100% भी हो सकती है, 200% भी हो सकती है, तो वो आप बुक कर सकते हैं। हम भी अप्लाई करेंगे और अपने व्यूअर्स को यही कहेंगे कि डेफिनेटली आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। हल्की सी नज़र डालते हैं कंपनी के फंडामेंटल के ऊपर भी कि क्या यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए अगर हम पोजीशन बना के रखते हैं तो हमें कितना प्रॉफिट हो सकता है। तो यहाँ पर कुछ डाटा है। तो 2021 में कंपनी के जो एसेट्स थे वो थे तकरीबन तकरीबन 678 करोड़ के और अब वो हो चुके हैं 629 करोड़ के, यानी कि ज़्यादा फ़र्क नहीं आया। इनफैक्ट पिछले साल के मुकाबले कंपनी ने अपने एसेट्स जो हैं वो कम किए हैं। अब बात करें रेवेन्यू की तो 2021 में 524, अ, करोड़ का रेवेन्यू था। उसके बाद अगले साल 2022 में ये हो गया 8050 करोड़ के अराउंड, फिर हुआ अगले साल 723 करोड़ और अभी 470 करोड़ के अराउंड। तो कंपनी का जो रेवेन्यू है वो काफ़ी ज़्यादा घटता नज़र आ रहा है। अब बात करेंगे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी कि सब कुछ पे करने के बाद 2021 में कंपनी का जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकल के आता था यानी कि पीएटी वो 3 करोड़ था। उसके बाद 5 करोड़ हुआ, फिर 6 करोड़ हुआ, लेकिन अभी 27 करोड़ निकल के आ रहा है जो कि बहुत ज़्यादा सही है। नेटवर्थ 213 करोड़ थी 2021 में, 311 करोड़ है 2023 में। अगेन काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है। रिजर्व में कंपनी के पास पहले 201 करोड़ थे, अभी 204 करोड़ हैं। अ, तो यहाँ पर ज़्यादा फ़र्क नहीं हमें दिखाई दे रहा। और अच्छी चीज़ ये है कि कंपनी की बोरोइंग भी कम हुई है 72 करोड़। तो कंपनी के जो फंडामेंटल हैं वो काफ़ी ज़्यादा ओके ओके कह सकते हैं, बहुत ज़्यादा इतने ज़्यादा फैसिनेटिंग नहीं है यहाँ पर बड़ा अमाउंट लगाने लगा दें, बट अगर आप लिस्टिंग गेन के लिए अप्लाई करें तो डेफिनेटली आपको अच्छा प्रॉफिट यहाँ पर निकल के आएगा। फिर भी शेयर को लेकर अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो कमेंट कीजिए, हमारी कोशिश होगी कि आपको एक अच्छी एडवाइस दें।